आप पढ़े लिखे हो, अपने अधिकार पता होना चाहिए कि आखिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आपको क्या क्या राइट दिया हुआ है, आपका आपका कानूनी हक क्या है। तो ये पता किससे चलता है? ये कॉन्स्टिट्यूशन, हमारी जो रूल बुक है, जैसे हमारा देश जो गवर्न होता है वो किसी माइथोलॉजिकल बुक से नहीं गवर्न होता है। जैसे मेजरली यहाँ पे हिंदू रहते हैं, कुछ क्रिश्चियंस हैं, मुस्लिम्स हैं, पारसी हैं, जैन हैं, बुद्धिस्ट हैं, लेकिन हमारा देश गीता कुरान से गवर्न नहीं होता है। हमारे देश की जो रूल बुक है वो क्या कहलाती है? कॉन्स्टिट्यूशन। ये क्या कहलाती है? रूल बुक, रूल्स बुक, ठीक है। अब ये हमारी रूल्स बुक है, इसी से देश चलता है। देश किसी, जैसे अब सौ करोड़ हिंदू हैं तो क्या गीता से देश चला लोगे? नहीं, बिल्कुल नहीं, क्योंकि हमारा देश क्या है? सेकुलर है। सेकुलर मतलब धर्मनिरपेक्ष, मतलब कोई हमारे देश का राष्ट्र धर्म नहीं है, ये आपको याद होना चाहिए, सेकुलर। तो सेकुलर है होने की वजह से हमारा देश का कोई धर्म तो है नहीं। हमारा देश चलेगा किससे चलेगा? कॉन्स्टिट्यूशन से चलेगा। कॉन्स्टिट्यूशन में जो चीज गिवन है, जो जो बातें कही गई हैं, उन बातों को फॉलो करना हमारे लिए भी जरूरी है, गवर्नमेंट के लिए भी जरूरी है, जो सरकार काम कर रही है। तो इसलिए कॉन्स्टिट्यूशन की जरूरत पड़ती है। अब कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग ही पूरी देश गवर्न करता है। तो दो दो चीजों से गवर्न होता है, एक कॉन्स्टिट्यूशन से और दूसरा होता है आईपीसी से। आईपीसी इसको बोलते हैं इंडियन, हाँ, इंडियन पीनल कोड। ये देखिए, ये किसकी बात करता है? लॉ की बात करता है। लॉ ये कब आया था? 1860 में आया था। इसके प्रोफाउंडर कहलाते हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस।